तशमी के दिन समर्पित की गई शमी का एक पत्ता महादेयो को अगर एक शमी का पत्ता तशमी के दिन समर्पित कर दिया जाता है तो जिंदगी में कभी वेभव और धन की कमी नहीं आती उसी तरह इस हरदय को शिवतत्व में सरन समाहित करकर रखना शमी का पत्र है एक पत्ते में चौधा करोड सोने की मुद्रा का फल होता है उस दश्मी के दिन जो एक शमी का पत्र धूल वश्वी महादेव को समर्पित कर दे उसकी जिंदे मिकी में कभी संपधा की कमी ना आए एक शमी का पत्र एक शमी का पत्ता चौधा करोड सोने की मुद्रा से प्रबल हो जाता है शमी के ब्रक्ष के नीचे बेलपत्री के ब्रक्ष के नीचे अगर भूल से भी बच्चा बूढ़ा कोई व्यक्ति एक पार्थिव शिवलिंग का निर्मान कर लेता है भूल वश्वी उसके भाव से पुश्प या शमी पत्र या बेल पत्र भी चड़ा देता है तो वो इस संसार में कहीं ना कहीं सुख भोगता ही है उसके जीवन में दुख ही प्रयास करा करो अगर घर में संपदा लच्मी नहीं आ रही हो वेपार वेवसाय नहीं चल रहा हो नोकरी सर्विस नहीं मिल रही हो बहुत तकलीफ हो साथ बेल पत्री केसर को घिस कर चंदन मना कर बेल पत्री पर बीच वाली पत्ती पर ओम लिखना है दोनों पत्तियों पर भी एक आधिशक्ती जगदंबा के नाम की केसर की बिंदी लगाना है दूसरे में शिरिगने शृद्दी सिद्धी के नाम की बिंदी लगाना है शिव जी पर समर्पित करते जाना शंकर को चड़ाते जा जल के पात्र में धोड़ा सा शहद, घंगा जल उसमें डाल कर कुंद कैश्वर महादेव के नाम से कुंद कैश्वर कोटे हैं किभशन कुछ दूद कच्छा दूद केवल शुलिंग पे चड़ाना चाहिए या पूरे शिव परिवार पे प्रिश्ण अच्छा है और श्यों महा पुराण की कथा रुद्राक्च उस्षव चल रहा है तो आप उसको समझें दूद केवल श्विलिंग पे चड़ाना चाहिए या जो श्विलिंग के आसपास में सभी परिवार विराजवान होता है उस पे भी चड़ाना चाहिए अगर लिंग पुराण आप उठा कर देखेंगे तो लिंग पुराण में एक बड़ा सुंदर संबाद आता है जिसमें वह जो वढनन किया गया है कि उसमेंल लिंग पुरान के अंतरगत एक पीले शिवलिंगि का ऑशा ह्किला जो होता है को शिवलिंग का भामर्णं coordin कि इंगे दोप जब आप देव अधिदेव महादेव की शिवलिंग पर समर्पित करते हो तो शुमहा पुरान की कता कती है लिंग पुरान कता कती है नर्वदा पुरान इसकंद पुरान पदो पुरान अगनी पुरान सारी पुराने बर्णन करती है वरहा पुरान ग्रमवेता पुरान की जित कि अलग सैंआ करें रद्धी को सिध्राने की टरूरी तब खेंसिते पना पड़ेगा अ Theater क डिड़ाना पड़ेगा। आज़ी कारति के जी एक टाना पड़ेगा या मैं दी को रणा पड़ेगा। आपको ज्यात होना चाहिए कि शंकर वगवान पर चड़ाया गया थोड़ा सावी दूद जल जो हम वगवान शिव को समर्पित कर रहा है वो केवल शिव के लिए नहीं रहता केवल वगवान शंकर के लिए नहीं है वो स्वयं तेतिस कोटी देवताओं को समर्पित हो जाए एक लोटा पानी बेलपत्री आप शिवलिंग पर पेले चड़ा रहे हैं उसके बाद जल चड़ा रहे है दूसरा जल चड़ाने के बाद बेलपत्र चड़ारे है ये दो अलग-अलग क्रम हैं संकर भगवान की तूजन के आप समझ लीजिए गजरा ये प्रसंग कभी नहीं आया आ जाया है तो उसको समझ पहले बेलपत्र उसके बाद में जल जो चड़ाया जाता है ये रोग मुक्ती के लिए चड़ाया है अब शियुमंदर में जाकर दर्शन करेंगे तो दो चीज़ें अपने को दर्शन करने को मिलेगी एक भगत आता है शंकर जी के मंदर में अलोग भाव से पोच्ट हैं तो प मंदर में पहुचता है पहले जल चड़ाता है फिर बेलपत्र चड़ाता है दोनों का अलग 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 भाव है पहला अगर बेलपत्र चड़ाया है और उसके बाद अगर शंकर भगवान पर जल चड़ा रहे हो तो ये रोग मुक्ती के लिए होता है जैसे बड़े रोग क रोगों को थामने के लिए बेलपत्री पहले है फिर जल जल के लिए आप सिध्धता के लिए आप अच्छे कारे के लिए आप मन की प्रसनता के लिए आनंदता के लिए आप शिव अराधना कर रहे हो आप शंकर की अराधना कर रहे हो तो आप जल चड़ा कर फिर बेलपत्री कि अपने जल चड़ा या इसके वह बिृ बस एक बात का स्मर्ण आपको होना चाहिए श्युमाहा पुरान का कि जब भी आप भगवान्शंकर को बेलपत्र चड़ाते हैं बेलपद्र समर्पित करते हैं करें प्रयास करा करें कि ये बेलपत्र को जब भी आप शमर्पित करें प्रयास करें कि बीज की जो पत्ती होती है बेलपत्र की मद्द की जो पत्ती होती है उसको अंगुष्ट से पकड़ा जाए उसके बाद में आप फिर बेलपत्री को शिव पर समर्पित करें प्रयास करें कि बेलपत्र जो नगवान को समर्पित करें उसका मद्ध्य जो भागém होता है जो तीन देवतां का मद्य जो भाग Omaha इह उसको पकड़कर बेलपत्री को शिव को शंभी कि धर चौ alrededor झाल झाल